Hi guys, welcome to ITI teaching. आज बात करने वाले हैं speed test MCQ question paper के बारे में। हमने आपको 175 नंबर तक क्वेश्चन को सॉल्व करा दिया था। आज 176 नंबर क्वेश्चन से आपको सॉल्व कराएंगे और उसके बारे में बताएंगे। हम आपको 500 क्वेश्चन MCQ question दे रहे हैं जिसमें आपको काफ़ी एग्जाम प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्प मिलेगी। चलिए एक एक करके क्वेश्चन और उसके विस्तृत जानकारी जानते हैं। तो 176 नंबर क्वेश्चन में आप लोग देख रहे हैं, पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक गुण है, यानी फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात कर रहा है। तो ऑप्शन आपका हो गया फ्यूसिबिलिटी, बी है टेनासिटी, और सी है डक्टिलिटी और डी है माइलिएबिलिटी। तो सही ऑप्शन क्या है? सही ऑप्शन इसमें से आपका फ्यूसिबिलिटी, यानी कि गलनीयता। गलनीयता क्या होता है? भौतिक गुण होता है, जिसके कारण से क्या करते हैं, इसमें भौतिक गुण आपके हो गए, वेट हो गया यानी जिसको भार करते हैं, और कलर हो गया जिसको रंग बोलते हैं, चालकता और स्ट्रक्चर यानी कि बनावट, ये कितने हैं? भौतिक गुण हैं। तो इसमें से चारों ऑप्शन में से आपका जो गलनता फ्यूसिबिलिटी है, यही ऑप्शन आपका सही है। बाकी ये क्या है, तीन ऑप्शन आपके मैकेनिकल प्रॉपर्टीज यानी आंतरिक गुण हैं। चलिए इसके इस क्वेश्चन इतनी जानकारी मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 177 नंबर क्वेश्चन में, इंजन असेंबली में कनेक्टिंग रॉड के बड़े सिरों को जोड़ने के एंटी फटिंग बोल्टों का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो ऑप्शन ए आपका है आपका है मोशन के दौरान असेंबलिंग के झटकों को सहन करना, बी है जब असेंबलिंग अल्टरनेटिंग लोड कंडीशनों में हो तो लोड्स लेना, सी है आपका असेंबली के मूवमेंट के दौरान अच्छी ग्रिप के लिए, और डी है असेंबलिंग के पार्ट्स को ढीला होने से बचाना। तो सही ऑप्शन इसमें से क्या है, इसके बारे में जानना है। एंटी फटिंग बोल्टों का प्रयोग क्यों किया जाता है इसके बारे में पूछता है। जब बड़े कनेक्टिंग रॉड को जब सिरों को जोड़ते हैं तो इसके बारे में बताना है। तो ऑप्शन इसमें से आपका सही हो जाएगा बी, जब असेंबलिंग अल्टरनेटिंग लोड कंडीशनों में हो तो उसे लोड्स को लेना, जब लोड्स जब ले लेते हैं जोड़ने के बाद तो यही क्रिया की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 178 नंबर क्वेश्चन में है, ऑक्सी एसिटिलीन उपकरण का प्रयोग करने से पहले लीकेज को चेक कर लेना चाहिए। एसिटिलीन कनेक्शन पर किस प्रकार का पानी प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका ए है नमक का पानी, बी है साबुन का पानी, सी है कठोर पानी, डी है ताज़ा पानी। कौन सा सही ऑप्शन होगा? बी होगा सही ऑप्शन, यानी साबुन का पानी। जब आप लीकेज होता है ऑक्सीटिलीन उपकरण का जब प्रयोग करते हैं उसमें जब लीकेज होता है उसको रोकने के लिए क्या करते हैं, साबुन का पानी लगा के हम उसको रोक सकते हैं।
प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 179 नंबर क्वेश्चन में इंस्ट्रूमेंट के माप लेने वाले फेस पर धूल के कण जमने के कारण आने वाली त्रुटि को कहते हैं। ऑप्शन आपका ये है इलास्टिक डिफार्मेशन त्रुटि, और बी है पैरेलेक्स त्रुटि, और सी है कनेक्ट त्रुटि, और डी है रैंडम त्रुटि। तो कौन सी त्रुटि होती है जिसके इंस्ट्रूमेंट जब मापते हैं उसमें धूल और कण जम जाते हैं तो कौन सी त्रुटि आती है? तो आपका सही ऑप्शन क्या होगा? कॉन्टैक्ट त्रुटि। होता क्या है, जब हम दो, जब मान लीजिए सपोर्ट दैट अगर आप एक थिम्बल से और दूसरे, यानी थिम्बल होता क्या है, थिम्बल और जो एनविल जो दोनों के बीच में जब हम लगाते हैं तो एनविल के जो स्पेंडल होते हैं और दोनों जब हम सटाते हैं, जब मान लीजिए माइक्रोमीटर की बात कर रहे हैं तो उसमें जब कनेक्ट नहीं होगा तो क्या होगा, जब धूल मिट्टी जमे रहेंगे तो कनेक्टिंग आपकी जब बन नहीं पाएगी तो उसके कारण से त्रुटि आ सकती है। जैसे आपका जब मेजरिंग करना है, अगर जीरो जीरो आप तक नहीं मिला पाएंगे, कनेक्टिंग धूल मिट्टी के कारण नहीं आ पा रहे, तो क्या है, एक तरह से वो भी त्रुटि मानी जाएगी। तो इसको क्या साफ करने के लिए जो हम अगर त्रुटि आ रही है तो उसमें कौन सा त्रुटि आ गई, कनेक्टिंग त्रुटि आ जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 180 नंबर यानी 180 क्वेश्चन में बात करते हैं। बर्नियर वेबर प्रोटेक्टर में 23 डिग्री को कितने बर्नियर डिवीजनों में बांटा जाता है? ऑप्शन आपका ए हो गया 25 और बी हो गया 20 और सी हो गया 12 और डी हो गया 10। यानी कि 23 डिग्री यानी 23 डिग्री को कितने बर्नियर स्केल डिवीजन में बांटा जाता है? सही ऑप्शन इसमें से क्या होगा? 12 डिग्री। बारह, बारह डिग्री बराबर क्या होता है बर्नियर स्केल डिवीजन के कितने डिवीजन में बांटा जाता है? बारह, बारह डिग्री के डिवीजन में बांटा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैकेनिकल सरफेस मेजरिंग मशीन के इंडिकेटर में प्रयोग किए जाने वाला स्टाइलस का बना होता है। ऑप्शन आपका ए है टूल स्टील का, बी है कार्बोराइड का, सी है डायमंड का और डी है कास्ट आयरन का। तो कौन सा सही ऑप्शन होगा इसमें से? सी डायमंड का। होता क्या है, मैं इसके बारे में आपको बता दूं कि मैकेनिकल सरफेस जो मेजरिंग मशीन के इंडिकेटर होते हैं, जैसे होता क्या है, जब आपको ये चीज़ आपसे पूछ रहा है हार्डिंग के लिए, जब आप किसी मटेरियल का हार्ड हार्डनेस जब चेक करते हैं तो उसके जो हार्डनेस जब टेस्ट करते हैं तो उसके जो पॉइंट होते हैं, पॉइंट जो बने होते हैं, जिस पॉइंट पे बने होते हैं उसके पॉइंट के बाद पूछ रहा है स्टाइलस जो बने होते हैं किसके बने होते हैं, प्रयोग का जो बना होता है आपका प्रयोग करने वाला स्टाइलस, तो वह डायमंड पॉइंट के बने होते हैं, ताकि आपको उसके क्या होते हैं, उसकी हार्डनेस को पता कर पाएँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बर्नियर हाइट गेज की स्पेसिफिकेशन क्या है? ऑप्शन आपका है स्क्राइबर की लंबाई, और बी है बेस की ऊंचाई, और सी है बीम की चौड़ाई, और डी है मेन स्केल की ऊंचाई। ऑप्शन सही क्या होगा?
डी होगा इसमें सही ऑप्शन, मेन स्केल की ऊंचाई। क्या होता है, हाइट के द्वारा हम क्या करते हैं, स्पेसिफिकेशन करते हैं इसके द्वारा बनियन हाइट गेज की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 183 में। एक सिंगल पॉइंट टूल के द्वारा सेंटर लेथ पर एक बाल को टर्न करने के लिए निम्नलिखित में से मूवमेंट्स का कौन सा कॉम्बिनेशन प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका हो गया कैरेज और कंपाउंड, और बी हो गया क्रॉस स्लाइड और कंपाउंड, और सी हो गया कैरेज और क्रॉस स्लाइड, और डी हो गया कंपाउंड स्लाइड और एप्रन। कौन सा कॉम्बिनेशन प्रयोग करते हैं इसके बारे में बताना है। एक बाल बैरिंग को टर्न करना है सिंगल पॉइंट यानी लेथ मशीन पर। ऑप्शन आपका हो जाएगा बी सही, क्रॉस स्लाइड और कंपाउंड के द्वारा हम क्या करते हैं, टर्न करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 184 क्वेश्चन में। यदि कटिंग स्पीड भी यानी कि भी जो है मीटर प्रति मिनट और चक्कर प्रति मिनट एन है यानी आरपीएम एन है दिए हुए हो, हो तो जाब का व्यास डी मिलीमीटर में हो तो ज्ञात करने के लिए सही सूत्र बताना है आपको, यानी डी ज्ञात करने के लिए कटिंग स्पीड का सूत्र बताना है इसमें से। तो इस आप चारों ऑप्शन में से कौन सा सही ऑप्शन होगा डी ज्ञात करने के लिए? आपका भी हो गया ए कटिंग स्पीड, एन हो गया आरपीएम और ए पाई हो गया जिसका वैल्यू होता है सात बाईस बटा सात और वन से यानी डी का क्या वैल्यू निकाल सकते हैं। तो डी का वैल्यू के निकालने के लिए इसमें से चारों ऑप्शन से कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें से बताना आपको। ऑप्शन इसमें से आपका सही हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 185 में यूनिवर्सल सरफेस गेज के निम्नलिखित पार्ट में से कौन सा पार्ट डेटम एज के समानांतर लाइन खींचने में सहायक होता है? ऑप्शन आपका है फाइन एडजस्टिंग स्क्रू, बी है गाइड पिने, सी है बेस और डी है रॉकर आर्म। क्या होगा सही ऑप्शन? बी, यानी गाइड पीने के द्वारा क्या करते हैं हम, लाइन खींचने के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 186 क्वेश्चन में निम्नलिखित में से किस हैमर का प्रयोग रिवीट की सैंक को फैलाकर हेड बनाने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका हो गया बॉल पेन हैमर, बी हो गया क्रॉस पेन हैमर, सी हो गया स्ट्रेट पेन हैमर और डी हो गया सॉफ्ट हैमर। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए होगा, बॉल पेन हैमर के द्वारा क्या करते हैं, रिवेट के हेड को बनाने के लिए प्रयोग करते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रेंच वाइस का स्पेंडल घुमाने पर भी मूवेबल जा मूव नहीं करता, किसका, जिसका कारण है, क्या है कारण, उसके रीजन बताना है। ऑप्शन आपका है फिक्स्ड और मूवेबल जा अधिक टाइट होना, बी है स्पेंडल की पिन का टूटना, सी है स्प्रिंग कार्य नहीं करता है, डी है स्पेंडल की चूड़ियाँ कुछ घिसी हुई होना। क्या होगा सही ऑप्शन? बी होगा इसका सही ऑप्शन, स्पेंडल पिन की टूटना। क्या है, स्पेंडल का जो पिन होता है वो टूट गया, इसके कारण क्या होता है, मूवेबल जा मूव नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 88 नंबर क्वेश्चन में, 188 नंबर क्वेश्चन में फ्लैट चीजल के कटिंग एज पर थोड़ी सी कन्वेसिटी होने का क्या कारण है? ऑप्शन आपका ए है शार्प कारणों की कटिंग के लिए, बी है कटिंग एज तक कूलेंट पहुंचाने के लिए, और डी है कन्वर्ट सरफेस की कटिंग के लिए, और डी है कटिंग एज के सिरों का धातु में प्रवेश रोकने के लिए। तो कौन सा सही ऑप्शन होगा इसके बारे में बताना है। डी होगा इसका सही ऑप्शन, कटिंग एज के सिरों पर धातु को प्रवेश होने से रोकने के लिए। होगा क्या कि अगर आपकी कन्वर्सिटी अगर नहीं बनी रहेगी तो अगर आप कटिंग करेंगे तो क्या होगा, धातु में सीधे सीधे उसके जो चीजल होते हैं अगर आप कटिंग करेंगे तो सही से एज में नहीं घुसेगा, तो उसको हम रोकने के लिए प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 189 नंबर क्वेश्चन में प्रायः किस स्टैंडर्ड लंबाई वाले हेक्सा ब्लेड का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका हो गया 100 मिलीमीटर और बी हो गया 150 मिलीमीटर और सी हो गया 200 मिलीमीटर और डी हो गया 250 मिलीमीटर। तो प्रायः जो प्रयोग कर, किए जाते हैं स्टैंडर्ड लंबाई वाले हेक्सा ब्लेड के बारे में बताना है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें से? डी होगा, यानी 250 मिलीमीटर के प्रायः लंबाई वाले हेक्सा ब्लेड प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मीट्रिक माइक्रोमीटर में कितनी माप ली जा सकती है, यानी कि लिस्ट काउंट की बात कर रहा है, कितनी सूक्ष्मता में माप ली जा सकती है मैट्रिक माइक्रोमीटर में। ऑप्शन आपका हो गया 0.1 मिलीमीटर, और बी हो गया 0.01 मिलीमीटर, सी हो गया आपका 0.001 मिलीमीटर और डी हो गया इनमें से कोई नहीं। कौन सा सही ऑप्शन होगा इसमें से बताना है आपको। बी होगा सही ऑप्शन इसमें से 0.01 मिलीमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 191 नंबर क्वेश्चन में निम्नलिखित में से किस इंस्ट्रूमेंट में प्रत्येक मेन स्केल डिवीजन का मान एक डिग्री और प्रत्येक वर्नियर स्केल डिवीजन का मान एक डिग्री पचपन मिनट होता है? तो इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है जिसमें क्या नाम है एक डिग्री मेन स्केल का मान होता है और वर्नियर स्केल का मान होता है एक डिग्री पचपन मिनट होता है। तो ऑप्शन आपका ये हो गया वर्नियर पेपर प्रोटेक्टर, बी हो गया यूनिवर्सल पेपर प्रोटेक्टर और सी हो गया ए व बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है उसके बारे में बताना है।
सी होगा सही ऑप्शन, इसमें से दोनों होगा। यूनिवर्सल बेवल प्रोटेक्टर की मेन स्केल का मान एक डिग्री और वर्नियर स्केल डिवीजन का मान जो होता है एक डिग्री पचपन मिनट मिनट होता है। तो इसमें से सही ऑप्शन होगा सी, दोनों होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड कट फाइल होती है, क्या होती है? ऑप्शन आपका कट के अनुसार, बी है ग्रेड के अनुसार, सी है आकार के अनुसार, डी है साइज के अनुसार। तो इसमें से बताना है सेकेंड कट फाइल जो है अकॉर्डिंग टू कट के अनुसार किसके अंतर्गत आती है, इसमें से बताना आपको है। सही ऑप्शन होगा इसमें बी, ग्रेड के अनुसार होती है। होता क्या है इसमें से क्वेश्चन आपके माध्यम से और बता दें, बना देना चाहता हूँ आपको कि सेकेंड कट फाइल जो होती है ग्रेड के अनुसार होती है। अगर इसमें से पूछे कट के अनुसार कौन सी फाइल होती है तो सिंगल कट फाइल जो होती है कट के अनुसार होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 193 नंबर क्वेश्चन में फाइल की धातु होती है। ऑप्शन आपका हो गया कास्ट आयरन का, बी हो गया टूल स्टील का, सी हो गया निकिल स्टील का और डी हो गया माइल्ड स्टील का। तो सही ऑप्शन क्या है? बी होगा यानी टूल स्टील का। टूल स्टील को हाई कार्बन स्टील भी बोलते हैं। ऑप्शन के अनुसार टूल स्टील सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अप कट दांते पाए जाते हैं, अप कट दांते किसमें पाए जाते हैं? ऑप्शन आपका हो गया डबल कट फाइल पर, और बी हो गया सेकेंड कट फाइल पर, सी हो गया हाफ राउंड फाइल पर और डी हो गया राउंड फाइल पर। तो किसमें अप कट दांते पाए जाते हैं उसके बारे में बताना आपको। डबल कट में अप कट दांते पाए जाते हैं। डबल कट में अप कट दांते इसलिए पाए पाए जाते हैं, इसमें दोहरे दांते यानी एक तरफ के दांते जो होते हैं 40 डिग्री से 45 डिग्री तक कटे होते हैं और दूसरे जो होते हैं 80 डिग्री से सत्तासी डिग्री के कोण में कटे होते हैं, तो इसे हम अपकट दांते बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 195 हेक्सो ब्लेड पर दांतों की सेटिंग के क्या कारण हैं, क्या कारण से सेटिंग की जाती है? तो ऑप्शन आपका है जल्दी नहीं घिसता है, बी है देखने में सुंदर लगता है, सी आसानी से बंध जाता है और डी है घर्षण कम होती है। तो सही ऑप्शन क्या होगा इसमें से? डी होगा सही ऑप्शन, घर्षण कम होता है यानी फ्रिक्शन कम होता है। होता क्या है कि जब हम ब्लेड की जब सेटिंग कर देते हैं कटिंग के लिए, कटिंग के लिए जब ब्लेड की सेटिंग करते हैं तो अगर सेटिंग आपका प्रॉपर सही नहीं है तो उसमें क्या होगा, आपकी कटिंग क्रिया सही नहीं होगी। और क्या होगा कि उसमें कटिंग क्रिया सही नहीं होगी और कटिंग के दौरान आपका क्या होगा, अगर ब्लेड लूज है तो टूटने का कारण है। और दूसरी सेटिंग में आपका ये है कि एक मेन सेटिंग आपका जब भी आप हेक्सा फ्रेम में जब ब्लेड को बांधेंगे तो उसके जो कटिंग तिथ हैं उसको हम आगे की तरफ यानी बिंग नट की तरफ करके हम दांते को बांधते हैं, जिससे क्या होता है फ्रिक्शन कम होती है और कटिंग क्रिया आसानी हो जाती है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका 196 नंबर क्वेश्चन में, ड्रिल स्लीव का प्रयोग तब किया जाता है जब मशीन के स्पिंडल के टेपर बोर की अपेक्षा ड्रिल क्या हो। ऑप्शन आपका है छोटा होता है, बी बड़ा होता है और सी बराबर होता है, डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही ऑप्शन? छोटा होता है। क्या होता है जब ड्रिल स्लीव का प्रयोग इसलिए करते हैं जब मशीन स्पिंडल के जो टेपर बोर हैं वो छोटा होता है तो उसमें हम स्लीव का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक 20 मिलीमीटर साइज वाले ड्रिल की टेपर सैंक का साइज होता है। एक यानी 20 मिलीमीटर जो साइज है ड्रिल की, तो टेपर सैंक का साइज बताना है, तो किसके अंतर्गत आता है। आपका ऑप्शन ए है एम टी वन, यानी एम टी का मतलब होता है मोर्स टेपर वन, और बी आपका हो गया एम टी टू, और सी हो गया एम टी थ्री, और डी हो गया एम टी फोर। तो सही ऑप्शन इसमें से बताना है किसके अंतर्गत आता है। बी यानी कि एम टी टू के अंतर्गत आता है। मैं इसमें एक गणना होता है, गणना मैं आपको बता दूं, एम टी वन जीरो जो होता है, एम टी जीरो होता है वह जीरो से तीन मिलीमीटर तक के साइज को रखा जाता है, और एम टी वन होता है वो आपको तीन मिलीमीटर से चौदह मिलीमीटर तक, तक के साइज को रखते हैं, और एम टी टू जो होता है चौदह मिलीमीटर से तेईस मिलीमीटर साइज तक रखते हैं, और एम टी थ्री जो होता है तेईस मिलीमीटर से इकतीस पॉइंट सेवन फाइव मिलीमीटर तक रखा जाता है, और एम टी जो फोर होता है आपका इकतीस पॉइंट सेवन फाइव मिलीमीटर से पचास पॉइंट थ्री मिलीमीटर तक रखा जाता है। तो आपके रेंज हैं, इस रेंज के अंतर्गत कौन सी साइज़ मिलती है उस साइज़ को हम बताते हैं। ये क्वेश्चन कई दफ़े एग्जाम में पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 198 नंबर का क्वेश्चन में है, कार्बाइड धातुओं की ग्राइंडिंग के लिए कौन सा ग्राइंडिंग व्हील प्रयोग करते हैं। ऑप्शन आपका ये हो गया एल्युमिनियम ऑक्साइड, बी हो गया सिलिकॉन कार्बाइड, डी हो गया डायमंड और डी हो गया कोरंडम। तो कौन सा व्हील जो है कार्बाइड की ग्राइंडिंग के लिए कौन सा ग्राइंडिंग व्हील का प्रयोग करेंगे उसके बारे में बताना आपको है। सही ऑप्शन हो गया इसमें से सी, डायमंड का प्रयोग करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 199 नंबर का क्वेश्चन में फाइल का मुख्य कार्य क्या है। ऑप्शन आपका ये हो गया धातु को काटना, बी है धातु को जोड़ना, और सी है धातु को मापना, और डी है इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन बहुत आसान है। फाइल का कार्य क्या है, क्या करते हैं फाइल के द्वारा, तो फाइल के द्वारा क्या करते हैं, फाइल को धातु को काटते हैं। इसमें से एक क्वेश्चन आपको बताना है कि फाइल जो होता है वो किस मटेरियल के बनाए जाते हैं, इसमें से कमेंट करके आप लोग बताइएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 200 क्वेश्चन में। श्रिंकेज फिट का सर्वोत्तम उदाहरण है। ऑप्शन आपका ए है साइकिल के पहिए पर फिट टायर, और बी है फ्लाई व्हील पर फिट शाफ्ट, और सी है स्कूटर के पहिए पर फिट टायर, और डी है बैलगाड़ी के पहिए पर फिट रिम। क्या होगा सही ऑप्शन इसमें से बताना है। श्रिंकेज जो फिट होती है किसके लिए उदाहरण है? सही ऑप्शन हो जाएगा इसमें से डी, बैलगाड़ी के पहिए पर फिट रिम। क्या करते हैं उसमें हम जब श्रिंक जब फिट करते हैं तो किसी धातु को गर्म करके उसमें हम फिटिंग करते हैं, उसको हम श्रिंकेज फिट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन आपका है कि शाफ्ट बेसिस पद्धति में क्या होता है। शाफ्ट बेसिस सिस्टम की बात कर रहा है, इसमें से क्या होता है? ऑप्शन आपका है होल का साइज शाफ्ट से बड़ा होता है, और बी है शाफ्ट का साइज स्थिर होता है तथा स्वीकृत टॉलरेंस होल पर दी जाती है, और सी है शाफ्ट का साइज होल से बड़ा होता है, और डी है आपका होल का साइज स्थिर होता है तथा स्वीकृत टॉलरेंस शाफ्ट पर ही दी जाती है। तो कौन सा सही ऑप्शन होगा इसमें से बताना आपको। सही ऑप्शन होगा इसमें से बी, शाफ्ट का साइज जो होता है स्थिर होता है और स्वीकृत टॉलरेंस होल पर दी जाती है। क्या करते हैं, शाफ्ट को हम स्थिर रख के होल के साइज को क्या करते हैं, टॉलरेंस के अनुसार हम स्वीकृति करके उनको हम फिटिंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे हम 222 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछेंगे कि होल बेसिक पद्धति में क्या है, आपको नेक्स्ट SpeedTest में बताएंगे। तो इस क्वेश्चन से आपको जानकारी मिली और आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपको अपडेट कराते रहेंगे। आपको हम 500 MCQ question आपको देंगे जिसमें आपको काफ़ी एग्जाम में हेल्प मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।